हेलो बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं विद्युत चुम्बकीय तरंगे। यदि आपने इससे पहले चैप्टर के numerical नहीं देखा है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए बच्चों, इसका पहला नंबर सवाल आपके स्क्रीन पर है, पढ़िए क्या कह रहा है। कह रहा निर्वात में संचरित विद्युत चुम्बकीय तरंगों के वैद्युत क्षेत्र का सदिश आयाम 90 वोल्ट पर मीटर है। बच्चों, अगर सदिश वैद्युत क्षेत्र का सदिश आयाम कहे तो आप इसे ई नॉट मानोगे। क्या मानोगे? ई नॉट। कितना दिया है? 90 वोल्ट पर मीटर। इसका नाम क्या है? वैद्युत क्षेत्र का सदिश आयाम। याद रखिएगा, वैद्युत क्षेत्र का सदिश आयाम। ठीक बच्चों, ये नाम आप याद रखिएगा अगर कहे। और उसके बाद क्या कह रहा है इस सवाल में, थोड़ा सा और देखिए। और इसमें कह रहा है इसे चुंबकीय क्षेत्र सदिश का आयाम कितना होगा। बच्चों we not ये पूछ रहा है, इसको क्या बोलते हैं? चुंबकीय क्षेत्र का सदिश आयाम। सदिश आयाम ये निकालना है। तो बच्चों इसके लिए हम आपको एक फार्मूला बता रहे हैं। फार्मूला आपके स्क्रीन पर ये रहा बेटा, we not या ई नॉट बटे we not बराबर सी। तो बच्चों यहाँ से अगर हम वैल्यू पुट करें, ई नॉट की वैल्यू कितनी है? नब्बे बटे we not, और सी की वैल्यू कितनी होती है? तीन गुणे दस की पावर आठ। याद कर लो बेटा, ये फिक्स होगी, प्रकाश की चाल होती है। क्या होती है सी? प्रकाश की चाल, प्रकाश की चाल, इसे आपको याद रखना पड़ेगा। अब या बच्चों यहाँ पर we not की वैल्यू अगर निकालें हम तो इसको इधर भेजेंगे, इसको नीचे भेजेंगे, तो नब्बे बटे तीन गुणे दस की पावर आठ बराबर we not. बच्चों तो यहाँ से we not की वैल्यू क्या आएगी? तीन से काटेंगे, तीन त्रिक्का नौ, तीस हो जाएगा, और ये ऊपर जाके माइनस हो जाएगा। समझिएगा, तीन का इसमें भाग देंगे, तीन का भाग देंगे तीस, ये ऊपर जाके माइनस हो जाएगा। अब इसको थोड़ा अच्छा लिखना चाहें अगर आप तो थोड़ा अच्छा लिख सकते हैं। We not बराबर तीन गुणे दस की पावर एक जीरो इसको देंगे, माइनस का आठ है तो माइनस का सात बचेगा। इसका मात्रक क्या होगा बेटा? इसका मात्रक होगा टेस्ला। तो ये आपका आंसर है, नोट कर लो। चलिए बच्चों, इसका दूसरा नंबर सवाल हम देखने चल रहे हैं। इसमें क्या कह रहा है? एक्स दिशा में गतिमान एक विद्युत चुम्बकीय तरंग आकाश के किसी बिंदु बी, बी वेक्टर का मान दिया बच्चों, याद रखिएगा बी वेक्टर का मान आपको दिया one point zero into ten की पावर माइनस एट जे।
तो बच्चों याद रखिएगा, आप इसे बी मान सकते हैं। क्या मान सकते हैं? ये जो इंटू में है ये फार्मूला एक होता है वी बराबर वी एक्स आई, आप पढ़े होंगे वी वाई जे और वी जेड के, लेकिन इसमें वाई वाला है तो आप इसे वी वाई मान लो, या केवल सिंगल है तो हम इसे वी मान सकते हैं। वी का वैल्यू क्या मानेंगे बेटा? वी की वैल्यू कितनी है? वन गुणे दस की पावर माइनस एट टेस्ला। क्या मान लेंगे बेटा? टेस्ला, टी से टेस्ला। ये वी की वैल्यू मिल गई है। अब इस बिंदु पर ई का मान क्या होगा बेटा? वेक्टर ई का मान पूछ रहा है, तो बेटा वेक्टर ई का मान निकालने से पहले हमें ई का मान निकालना पड़ेगा बेटा। ई का मैग्नीट्यूड, ई का परिणामी तीव्रता हमें निकालना पड़ेगा, तभी हम निकाल पाएंगे। चलिए बच्चों आइए देखते हैं। बच्चों अब आप समझिए यहाँ पर फार्मूला क्या होगा। फार्मूला भी हम हमने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, ई बटे वी बराबर सी। देखो आयाम तो कह नहीं रहा, वरना नोट लगा देते हैं, आप नॉर्मल फार्मूला ऐसे निकाल सकते हैं। अब देखिए बेटा ई का मान हमें निकालना है, तो ई का मान आ जाएगा बेटा we into सी। तो ई बराबर वी का मान कितना है? वन गुणे दस की पावर माइनस आठ, और सी का मान क्या है? तीन गुणे दस की पावर प्लस आठ, तो इससे ये कट जाएगा तो वन आएगा बेटा। क्या? तीन एक कम तीन आएगा। कितना आएगा? तीन वोल्ट पर मीटर लिख सकते हैं, इसकी यूनिट है। ये क्या आ गया बेटा मेरे पास? ई आ गया। अब हमें क्या निकालना है? समीकरण निकालना है। समीकरण क्या होता है बेटा? आइए देखते हैं, समझिएगा। आई क्रॉस जे बराबर के आता है, याद रखना बेटा। जब जे होगा तो आता क्या? के। आई, आई में क्या जे का गुणा करेंगे आई का के, तो बेटा ये जे है तो जे के बाद क्या आता है? के, के वाला ना, तो यहाँ पर बेटा ई वेक्टर बराबर जो होगा बाकी सब जीरो होगा। अब यहाँ पर जो वेक्टर we होगा वो क्या होगा? ई इंटू जे का, के का गुणा करेंगे बेटा। क्यों के का गुणा करेंगे? क्योंकि जे है इसमें के, ये एक दूसरे के लंबवत होते हैं ना बेटा। अगर ये वो जे दिया है, देखिए इसमें जे वाला फॉर्म दिया है और जे के बाद क्या आता तो यहाँ के लगा देंगे। क्या लगा देंगे? के। अब बेटा ई का मान यहाँ रख दो, ई का मान कितना है? तीन के वेक्टर। ये बेटा वेक्टर ई का मान आ गया है, नोट कर लो। इसको बोलते हैं बेटा वैद्युत सदिश। क्या बोलते हैं? वैद्युत सदिश, ठीक, नोट कर लो। चलिए बच्चों तीसरा नंबर सवाल देखते हैं। तीसरे नंबर सवाल में कह रहा है एक समतल विद्युत चुम्बकीय तरंग में वैद्युत क्षेत्र के आवृत्ति। बेटा आवृत्ति यहाँ पर एन होता है बेटा, क्या होता है? आवृत्ति एन होता है। कितना दिया है? दो गुणे दस की पावर दस दो गुणे दस की पावर दस हर्ट्स आवृत्ति दिया है और यहाँ आयाम दिया। बेटा आयाम किसमें? वैद्युत क्षेत्र के दोलनों की आवृत्ति तथा आयाम। तो बेटा ई नॉट होगा। ई नॉट का मान दिया तीन वोल्ट पर मीटर। देखो वोल्ट में ऊपर जाके माइनस हो जाएगा, मीटर इनवर्स हो जाएगा, तो हम ऐसे ही लिखेंगे। तो चुंबकीय क्षेत्र का आयाम ज्ञात करो। बच्चों वी नॉट ज्ञात करना है। तो बच्चों हम आपको फार्मूला बता दें। देखिए आवृत्ति से कोई मतलब नहीं है, हमें जो निकालना वो आसानी से इस फार्मूले से निकल जाएगा। ई नॉट बटे वी नॉट बराबर सी, ये तो फार्मूला होता है। इस फार्मूले में हम वैल्यू पुट करके डायरेक्टली निकाल सकते हैं। बच्चों ई नॉट की वैल्यू कितना है? तीस, बी नॉट बराबर सी की वैल्यू कितनी होती है? तीन गुणे दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड। बच्चों इसको याद कर लीजिएगा, सी की मान ये फिक्स होती है, आप इसे याद कर लीजिएगा। यहाँ से वी नॉट की वैल्यू अगर निकालेंगे हम तो बेटा वी नॉट को इधर भेजेंगे, इसको इधर भेजेंगे, तो तीस बटे तीन गुणे दस की पावर आठ बराबर वी नॉट. तो बेटा वी नॉट बराबर क्या आएगा? जब दस में तीन का भाग दोगे तो दस आएगा, भाई तीस में तीन का भाग दोगे दस आएगा, ये ऊपर जाके माइनस हो जाएगा। तो बच्चों वी नॉट बराबर, अब एक इसको जब पावर सॉल्व करेंगे तो दस की पावर माइनस सात हो जाएगा टेस्ला। ये आ गया आपका आंसर। चलिए बच्चों चौथा नंबर सवाल देखते हैं। कह रहा है पच्चीस मिली हर्ट्स की आवृत्ति। बेटा आवृत्ति को एफ से भी लिखते हैं और एन से भी लिखते हैं, जिससे मन उससे लिखो। मिली हर्ट्स, तो बच्चों मिलियन हर्ट्स है, यहाँ पर है मिलियन हर्ट्स, और एक्स दिशा के अंदर गतिमान है, जिसमें बेटा आपको ई वेक्टर की वैल्यू दिया है। ई वेक्टर की वैल्यू कितनी है? सिक्स पॉइंट थ्री जे। और कह रहा है बेटा इस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होगा। बच्चों चुंबकीय क्षेत्र, बच्चों अगर हमें वी वेक्टर की वैल्यू फाइंड करनी है तो उससे पहले हमें वी की वैल्यू फाइंड करनी पड़ेगी। तो एक काम करिए, ये जो है इसे आप ई मान लीजिए, केवल ई किसे मान लें आप, मान लीजिए ई आपको कितना दिया, सिक्सटी थ्री वोल्ट पर मीटर। आप पहले बी निकालिए। बी कैसे निकालेंगे बेटा, आपको फार्मूला बताया गया है ई बटे वी बराबर सी बताया गया है इस फार्मूले से। ये एक फार्मूला है बेटा, ये क्या है, इस फार्मूले से हम निकालेंगे क्या, ई की वैल्यू कितनी है बच्चों, सिक्सटी थ्री बटे वी की वैल्यू क्या है, सी, सी का मान कितना है, तीन गुणे दस की पावर आठ। कितना है, तीन गुणे दस की पावर आठ। तो ये इधर जाएगा उधर जाएगा बेटा, इसको उधर ले जाएंगे, इसको नीचे लगा देंगे, तो तीन गुणे दस की पावर आठ बराबर भी आ जाएगा। तो बेटा जब इसका हम भाग इसमें देंगे, एक काम करो इसको ऊपर ले जाओ, तो v बराबर आएगा सिक्स दशमलव थ्री इंटू टेन की पावर माइनस आठ और बटे तीन, तीन से भाग दो बेटा इसमें, तीन दूनी छः, तीन एक कम तीन इंटू टेन की पावर माइनस एट, क्या आएगा बेटा ये टेस्ला में, ये आ गया तुम्हारा v का मान। ठीक है, अब हमें क्या चाहिए, यहाँ पर चाहिए वेक्टर वी का। तो बेटा याद रखना इसमें जे है ना, जे के बाद के आएगा, सदिश में निकालना है तो एक दूसरे के लंबवत होते हैं, जो होगा इसके बाद का एंगल आएगा। जैसे आई आई होता तो जे आता, यहाँ आई होता तो यहाँ जे लगाते। जैसे ये मान लो वेक्टर वी का मान अगर निकालना है तो वी, अब देखा यहाँ क्या है, जे है तो यहाँ के लगा देना, याद रखना ये परपेंडिकुलर होता है बेटा, सदिश का मामला है ना। अब यहाँ पर क्या करेंगे, हम मान रखेंगे। वी का मान कितना है, two point one into ten की पावर माइनस एट और के कैप। तो ये बेटा आ गया आंसर, वेक्टर वी का मान आ चुका है, नोट कर लो। चलिए बच्चों पांचवा नंबर सवाल देखते हैं। पांचवें नंबर सवाल में क्या कह रहा है, एक समतल विद्युत चुंबकीय तरंग चुंबकीय क्षेत्र। बच्चों यहाँ पर आपको चुंबकीय क्षेत्र का समीकरण दिया, दो गुणे दस की पावर माइनस सात साइन क्या दिया है, साइन जीरो दशमलव फाइव इंटू टेन की power three x plus one point five into ten की पावर ग्यारह, ध्यान दीजिएगा इंटू टेन की पावर ग्यारह टी टेस्ला में दिया है। और क्या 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 ज्ञात करना है बच्चों, तरंग की आवृत्ति, आवृत्ति एफ होती फ्रिक्वेंसी। और दूसरे नंबर में क्या ज्ञात करना, तरंग दैर्ध्य मतलब लेमडा। और तीसरे नंबर में बेटा क्या ज्ञात करना, समीकरण, वैद्युत क्षेत्र का समीकरण मतलब ए बी ई एक्स वाई के बाद जेड आता है, ये ज्ञात करना बच्चों, हमें ये फाइंड करना है, इसका समीकरण फाइंड करना है, ये समझिए ई जेड। तो बच्चों इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हम इसकी कंपेयर करते हैं, किससे तुलना करेंगे आइए देखते हैं। जो एक समीकरण होता है वी वाई बराबर वी नॉट, वी वाई बराबर V naught sine K X plus omega T, इससे तुलना करो बेटा, से टेस्ला से तुलना करो। जब बेटा इससे हम तुलना करेंगे तो आप देखिए वी नॉट की जगह ये है बेटा, तो वी नॉट का मान आ जाएगा डायरेक्टली मेरे पास कितना, वी नॉट की वैल्यू मेरे पास आ जाएगी दो गुणे दस की पावर माइनस सात टेस्ला। तो ये आ गया क्या, वी का वी नॉट की वैल्यू। उसके बाद जो के है, के की वैल्यू ये हो जाएगी, तो के की वैल्यू आ जाएगी जीरो दशमलव फाइव इंटू टेन की पावर थ्री। इसके बाद और क्या है, इसके बाद जो ये है ये ओमेगा है, देख लीजिए ओमेगा की जगह टी है साथ में, तो ओमेगा ये है टी है साथ में, तो ओमेगा की वैल्यू हो जाएगी one point five into ten की पावर एलेवन रेडियन पर सेकेंड इसकी यूनिट होती है, नोट कर लो बच्चों। अब यहाँ पर देखिए अब हमें निकालना क्या फ्रिक्वेंसी लेमडा ये, तो सबसे पहले नंबर में फ्रिक्वेंसी निकालना चाहते हैं। फ्रिक्वेंसी निकालने का फार्मूला ये होता है एफ बराबर ओमेगा बटे टू फाई, ये होता फार्मूला। क्या होता है बेटा फार्मूला? आइए यहाँ पर वैल्यू को रख के हम सॉल्व करते हैं। एफ बराबर ओमेगा, ओमेगा का मान कितना है one point five into ten की पावर ग्यारह, टू पाई का मान कितना है थ्री दशमलव वन फोर, कितना है थ्री दशमलव वन फोर। तो यहाँ पर क्या करेंगे, इसको जब हम सॉल्व करेंगे, क्या करेंगे बेटा सॉल्व, तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, पॉइंट एक जीरो बढ़ा दे रहे हैं, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो जाएगा, अब हो जाएगा एक सौ पचास बटे दो गुणे तीन सौ चौदह, तीन सौ चौदह गुणे दस की पावर ग्यारह। अब इसका, अब एक काम करिए, भाग दीजिए इसमें, तो एक सौ पचास का जब दो से डिवाइड देंगे तो एक सौ पचास का आधा एक सौ पच्चीस, ए सॉरी सॉरी पचहत्तर आएगा बेटा, क्या आएगा पचहत्तर हो जाएगा। जब इसका आप भाग देंगे पचहत्तर बटे तीन सौ चौदह गुणे ग्यारह। अब बेटा इसको आप थोड़ा सॉल्व करिए आप, तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, जब पचहत्तर में इसका डिवाइड देंगे, या तो एक जीरो से ले लो, एक जीरो लेंगे तो सात सौ पचास गुणे दस की पावर दस आएगा, भाई ग्यारह जीरो एक जीरो दे दिया, अब तीन सौ चौदह का भाग चला जाएगा। जैसे आप इसमें तीन, तीन का भाग दोगे वैसे आपकी आंसर आ जाएगा कितना, वो दो तीन दूनी छः, टू पॉइंट थ्री नाइन, ठीक बेटा, two point three nine hertz और इंटू टेन की पावर टेन, इंटू टेन की पावर टेन हर्ट्स। लेकिन टू पॉइंट थ्री नाइन आएगा बच्चों, इसको आप गीगा हर्ट्स में बदल सकते हो, कैसे, दस की पावर दस कर दो, दस की पावर नौ कर दो बेटा, एक जीरो इसका और नौ ये दस है, इसको ऐसे ब्रेक करके लिख सकते हैं। तो ये बेटा गीगा की वैल्यू होती है, दस का जब इसमें गुणा करेंगे तो आपका आंसर आएगा तेईस दशमलव नाइन, और दस की पावर नाइन होता है जी की वैल्यू, गीगा की वैल्यू होती है, गीगा हर्ट्स से ये आंसर आ जाएगा आपका। ठीक बच्चों, अब इसके बाद क्या कह रहा है इसमें, तीसरे नंबर में लेमडा निकालना, दूसरे नंबर में क्या निकालना है बेटा, लेमडा। तो लेमडा का फार्मूला क्या होता है बेटा, लेमडा का फार्मूला ये होता है के बराबर टू पाई बटे लेमडा, ये होता है फार्मूला। यहाँ से लेमडा की वैल्यू अगर निकालें तो टू पाई बटे के होगा, क्या होगा के। तो बच्चों टू पाई, पाई का मान कितना है थ्री दशमलव वन फोर, बच्चों के का मान रखना पड़ेगा ना, के का मान कितना है जीरो दशमलव फाइव इंटू टेन की पावर थ्री। तो बेटा इसको आइए सॉल्व करते हैं यहाँ पर। जब बेटा इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, लेमडा बराबर ये ऊपर जाके माइनस भी हो सकता है, या पॉइंट से पॉइंट कैंसिल करो बेटा। पहले आइए लिखते हैं दो गुणे तीन थ्री दशमलव वन फोर बटे जीरो दशमलव फाइव इंटू टेन की पावर थ्री। बच्चों हम ये पॉइंट के बाद दो संख्या बना दिया, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो जाएगा। तो अब यहाँ आएगा दो के इसको काटेंगे तो ऊपर आएगा तीन सौ चौदह बटे दो से इसको काट देंगे तो पच्चीस आएगा, यू ऊपर जाके माइनस थ्री हो जाएगा। अब बेटा पच्चीस का इसमें भाग देंगे, डिवाइड करेंगे बच्चों। जब पच्चीस का इसमें हम डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, लगभग बारह बार में कट जाएगा बेटा। कितना, बारह बार, बारह दशमलव सिक्स आएगा इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। अब एक काम करिए, अब इसमें क्या करेंगे, इस मीटर में आएगा, किसमें आएगा बच्चों, ये मीटर में। अगर आप इसको सेंटीमीटर में बदलना चाहे तो सौ से गुणा कर दो, जब सौ से गुणा कर दोगे तो सेंटीमीटर में बदल जाएगा। किसमें बदल जाएगा बेटा, सौ से गुणा मतलब दस की पावर दो से गुणा करोगे तो सेंटीमीटर में बदल जाएगा, ठीक है। ये माइनस है तो बेटा जब इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, बारह दशमलव सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस वन सेंटीमीटर। अब ये नीचे आके जब तुम डिवाइड दोगे दस से, ये नीचे आएगा दस, दस से भाग दोगे ये पॉइंट इधर आ जाएगा टू सिक्स सेंटीमीटर। ये है लेमडा का मान, ठीक बच्चों। अब इसमें क्या निकालना है बच्चों, अगर हम इसका समीकरण निकालना चाहें, किसका, वी नॉट का, तो इसको अगले भाग में देखना पड़ेगा, इस भाग में जगह अब नहीं बची है। चलिए बच्चों आगे देखते हैं, इधर क्या करेंगे, आइए देखते हैं यहीं पर। तो बच्चों आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले देखिए ई नॉट आपको निकालना पड़ेगा। ई नॉट बराबर होता है वी नॉट इंटू सी। ये फार्मूला आपको अभी हमने इससे पहले बताया था, ये बटे में लगाओ चाहे इधर लगा दो। तो बेटा वी नॉट की वैल्यू आपके पास कितना है, वी नॉट की वैल्यू है दो गुणे दस की पावर माइनस सात और सी की वैल्यू है तीन गुणे दस की पावर आठ। तो बच्चों ई नॉट बराबर हो जाएगा तीन दूनी छः गुणे दस की पावर वन, वन है तो गुणा करोगे साठ आएगा क्या, वोल्ट पर मीटर। क्या आ जाएगा बेटा, वोल्ट पर मीटर। ये आ गया ई नॉट। अब समीकरण क्या होता है बेटा, इसका समीकरण होता है ई बेटा वाई है तो इसमें जेड चलेगा, एक बाद आता है इसके जस जो भी यहाँ हो उसके चुंबकीय क्षेत्र हो या वैद्युत क्षेत्र हो, एक बात का लिखेंगे क्या होगा, ई नॉट, फार्मूला हम लिख रहे हैं बेटा एकदम सेम है ऐसे, ई नॉट साइन पूरा सेम है, सब कुछ सेम है बेटा, अंदर का जो मटेरियल सब कुछ सेम रहेगा। क्या रहेगा मतलब बोलिए, sine k x plus omega t, ये समीकरण है बेटा। क्या है आपका, यह समीकरण है अब वोल्ट मीटर में। अब यहाँ सारी वैल्यू पुट करिए बेटा, ई नॉट की वैल्यू कितनी है साठ, साइन के, के की वैल्यू कितनी है जीरो दशमलव फाइव इंटू टेन की power three x plus omega, omega की वैल्यू कितना है one point five into ten की पावर ग्यारह टी वोल्ट मीटर। बच्चों ये मेरा समीकरण आ चुका है, वीडियो को रोक कर नोट कर लो।
चलिए बच्चों छः नंबर सवाल पढ़ते हैं। छः नंबर सवाल में क्या कह रहा है, एक विद्युत तरंग में वैद्युत क्षेत्र का मान दिया है बेटा, ई नौ, ई का वैल्यू दिया कितना, सेवन टू वोल्ट मीटर आपको दिया है। के आयाम, आयाम है बेटा तो इसका मतलब नॉट लग जाएगा, आयाम भी कह रहा है। और कह रहा है पाँच गुणे दस की पावर दस आवृत्ति आपको दिया। देखिए पाँच गुणे दस की पावर टेन हर्ट्स, बेटा पॉइंट के बाद जीरो का कोई मतलब नहीं होता है। तो कह रहा है ज्ञात करना है, पहले नंबर में क्या ज्ञात करना है बेटा, चुंबकीय क्षेत्र का आयाम बी नॉट ज्ञात करना है। और दूसरे नंबर में आपको क्या ज्ञात करना है, औसत वैद्युत ऊर्जा घनत्व यू ई। इसका नाम क्या है बेटा, इसका नाम है औसत वैद्युत ऊर्जा घनत्व, ऊर्जा घनत्व इसका नाम है। और क्या ज्ञात करना है, औसत चुंबकीय ऊर्जा घनत्व दूसरे नंबर में, इसमें क्या ज्ञात करना है, ये दोनों ये वही होता है, यू ई होता है, यू बी यहाँ लगा दो सरफेस में सेम, इसका नाम है औसत चुंबकीय ऊर्जा घनत्व। यहाँ बेटा वैद्युत की जगह चुंबकीय हो जाएगा। और क्या ज्ञात करना है, चौथे नंबर में आपको ज्ञात कुल ऊर्जा घनत्व, कुल ऊर्जा घनत्व बेटा इसमें यू ज्ञात करना है आपको, क्या ज्ञात करना है, यू. दोनों ऊर्जाओं को जोड़ देंगे तो मेरा यू आ जाएगा, केवल यू ज्ञात करना है। तो बच्चों आइए बारी बारी से सबको हम निकालते हैं। सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, आपको हम फार्मूला बता दें। आप एक फार्मूला जानते हैं, ई बराबर वी नॉट इंटू सी, ये फार्मूला आप जानते हैं। यहाँ पर अगर हम वी नॉट की वैल्यू निकालें, किसकी वैल्यू, वी नॉट की वैल्यू, तो क्या आएगा, ध्यान दीजिएगा, वी नॉट बराबर सी को नीचे भेज देंगे तो ई नॉट बटे सी। तो बच्चों आप ध्यान देखिए, ई नॉट की वैल्यू कितनी है, बहत्तर, वी नॉट की वैल्यू कितनी है, सी, सी की वैल्यू आपको याद होगा तीन गुणे दस की पावर आठ। बच्चों ये ऊपर तीन से काटेंगे, तीन दूनी छः और तीन चौक बारह, ये ऊपर जाके माइनस का आठ आ जाएगा टेस्ला, क्या आ जाएगा, ये आ गया। अब एक काम करो, अब एक काम करो, पहला नंबर तो हो गया, पहला नंबर तो आपका ज्ञात हो गया। अब आइए दूसरे नंबर में, दूसरे नंबर का फार्मूला क्या होता है, दूसरे नंबर का फार्मूला होता है औसत वैद्युत ऊर्जा घनत्व। इसका फार्मूला होता है यू ई बराबर एक बटे दो एफ साइलेंट नॉट, एक बटे दो एफ साइलेंट नॉट E R M S square. लेकिन ई आर एम एस को लिख सकते हैं ई नॉट बटे रूट टू। ये एक फार्मूला होता है बेटा, क्या होता है? फार्मूला। अब एक काम करो, ये मान इसमें रखिए तो क्या आएगा, जब इसमें रखेंगे स्क्वायर होगा तो ये चार हो जाएगा, एक बटे चार। अब ये फार्मूला आप याद कर लो, या तो ये फार्मूला याद कर लो बेटा, उतना बड़ा अच्छा है कि एक छोटा सा फार्मूला याद कर लो, ये मान यहाँ रखोगे तो ये आ जाएगा। तो इस फार्मूले में हम क्या क्या हमें रखना है आइए देखते हैं। बेटा यू ई बराबर एक बटे चार, एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू आपको याद करनी पड़ेगी, कितनी होती बच्चों, एट दशमलव एट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस बारह इंटू ई नॉट. बेटा ई नॉट की वैल्यू ये है, देखिए बहत्तर का स्क्वायर तो दो बार लिख दिया, क्या लिख दिया बेटा, दो बार। अब इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो चार से ये कट जाएगा, नहीं कटेगा, नहीं कटेगा, तो चार एक कम चार, चार अट्ठे बत्तीस कट जाएगा, चार एक कम चार, चार एक कम चार, तीन आया चार आठ बत्तीस, अठारह बार में कट जाएगा। अब बेटा सबका जब हम गुणा करेंगे, समझिए, जब हम अब किसका किसका गुणा करेंगे, एट दशमलव एट फाइव गुणे अट्ठारह गुणे बहत्तर, और ये जो पावर है इसको आखिरी में लिख दिया। बच्चों जब इसमें आप सबका गुणा करेंगे तीनों का, तो आपका आंसर आएगा one one four six nine into ten की पावर माइनस बारह। इसको आप स्टैंडर्ड फॉर्म में बदलना चाहें तो एक दो तीन चार संख्या बाद अगर पॉइंट लगा दें one point one four six nine, तो चार संख्या इसमें प्लस करना पड़ेगा। जैसे चार प्लस करोगे ये माइनस आठ हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों, जूल पर मीटर क्यूब, ये इसकी यूनिट होती है। क्या होती है? तो बच्चों ये आपका आंसर आ गया। आइए अब इसमें दूसरी वैल्यू निकालते हैं। बेटा इसकी जो तीसरे नंबर में बेटा यू वी जो होता है वो यू ई के बराबर होगा, तो यू बी भी आपका यही आएगा। क्या है, one point one four four, point की केवल दो संख्या लिखेंगे, दस की पावर माइनस आठ जूल पर मीटर क्यूब। ये आ गया आपका दूसरा तीसरा आंसर। अब आइए निकालते हैं चौथा नंबर। चौथा नंबर कैसे निकालेंगे बेटा, कुल ऊर्जा घनत्व दोनों को जोड़ देंगे, यू बराबर U E plus U B, B small लिखो या कैपिटल लिखो बात एक ही है, ठीक बच्चों। तो यू बराबर यू ई जब जोड़ेंगे सेम है, देखो यू ई भी वही है यू बी भी वही है, पॉइंट की दो संख्या लिख रहे हैं हम, one point one four into ten की पावर माइनस आठ plus one point one four, point, point के केवल दो संख्या लिखना है बेटा, माइनस एट। जब इनको जोड़ेंगे तो चौदह चौदह, एक सौ चौदह, एक सौ चौदह कितना हो जाएगा बच्चों? लगभग आइए जोड़ के देखते हैं, चार चार आठ, एक एक दो, अब एक एक दो, तो दो संख्या बाद पॉइंट लगा दिया है। ये पावर एक ही रहेगा, पावर में कोई फ़र्क नहीं पड़ता बेटा, केवल इसके सामने वाली जुड़ता है, याद रखना। इसका भी यूनिट होगा जूल पर मीटर क्यूब। बच्चों ये चौथे नंबर का भी आंसर आ चुका है, आप नोट कर लो। चलिए बच्चों सातवां नंबर सवाल पढ़ते हैं। सातवें नंबर सवाल में आपको क्या दिया है, एक समतल विद्युत चुम्बकीय तरंग के लिए वैद्युत क्षेत्र के घटक आपको दिया है ई जेड बराबर, ई जेड बराबर दिया दो कॉस पाई इंटू टेन की power five T minus X बटे सी, ये आपको दिया है। और सी की वैल्यू भी आपको दिया है तीन गुणे दस की पावर आठ मीटर पर सेकेंड। और कह रहा क्या कह रहा तरंग किस दिशा में गतिमान है, तरंग के चुंबकीय क्षेत्र के घटक का मान बताइए। बेटा वी का मान निकालना, लेकिन जेड के बाद है तो वाई निकाल लेंगे इसके घटक। तो आइए बच्चों चलिए यहाँ पर निकालते हैं। बच्चों चुंबकीय क्षेत्र वैद्युत क्षेत्र के परपेंडिकुलर होता है, तो अगर ये वाई होगा, ये जेड होगा, ये जेड होगा तो ये वाई हो जाएगा, याद रखना है। एक बार वापस जाना, जैसे मान लें ये मान लिया वाई एक्सिस है, अब ये जेड एक्सिस है, अब ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। अब ये मान लो दिया है तुम्हारा क्या बी, तो ये ई होगा, अगर तुम्हारा ये ई दिया तो ये बी होगा, समझ गए बेटा। अगर ये ई दिया तो ये बी हो जाएगा, तो ये क्या है वाई जेड, नाइन्टी के एंगल का अंदर चलेगा, ठीक, परपेंडिकुलर होता है। तो यहाँ बी वाई की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो बच्चों एक काम करिए, सबसे पहले हमें क्या ज्ञात करना है इस सवाल में, ई नॉट की वैल्यू इनका तुलना करें तो ई नॉट की वैल्यू कितनी है बेटा, किससे तुलना करें, एक समीकरण हमारे पास है, आइए देखते हैं। ई जेड बराबर V naught cos omega T minus K X, ये होता है फार्मूला से तुलना करेंगे तो बच्चों ई है तो यहाँ ई नॉट होगा, याद रखना क्या होगा ई नॉट. तो बेटा ई नॉट की वैल्यू हमें केवल चाहिए, कितना हो जाएगा दो वोल्ट पर मीटर। आइए बेटा इससे we not निकालते हैं, तो क्या होता फार्मूला, ई नॉट बराबर वी नॉट इंटू सी. यहाँ से we not की वैल्यू निकालेंगे, सी को नीचे लगा देंगे तो we not बराबर हो जाएगा ई नॉट बटे सी। तो बेटा ई नॉट, ई नॉट का वैल्यू दो है, सी का मान है तीन गुणे दस की पावर आठ। तो बच्चों यहाँ पर क्या करने जा रहे हैं, इस पावर को ऊपर ले जा रहा है, दो बटे तीन इंटू टेन की पावर माइनस आठ आ जाएगा। तो बच्चों एक काम करिए, हम यहाँ पर एक जीरो इसको देने जा रहे हैं तो कितना हो जाएगा, जब एक जीरो इसमें बढ़ाएंगे, समझिएगा, आइए यहाँ पर समझते हैं। तो वी नॉट बराबर बेटा इसको हमने बीस लिख दिया, बीस बटे तीन, तो बीस लिखने का मतलब बेटा आपको इसमें एक बढ़ाना पड़ेगा, नाइन करना पड़ेगा, ताकि इसको जब हम सॉल्व करें फिर एट हो जाए। अब इसका इसमें डिवाइड देंगे तो बीस में अगर तीन का आप डिवाइड देंगे तो सिक्स दशमलव सेवन के आसपास आंसर आएगा। बेटा ये टेस्ला, ये किसकी वैल्यू आ गई, वी की वैल्यू आ चुकी है। और आपको एक बात बता दे बेटा, अब यहाँ पर समीकरण निकालना है, हमें क्या निकालना है, पहले नंबर में वी वाई पहले निकालते हैं। अब वी वाई कैसे निकालेंगे बेटा, वी वाई बराबर समीकरण होगा वी नॉट और क्या होगा cos omega t minus k x, ये है समीकरण। तो बच्चों यहाँ पर आइए मान रखते हैं वी नॉट, वी नॉट का वैल्यू कितनी है सिक्स दशमलव सेवन इंटू टेन की पावर माइनस नाइन ओमेगा। बेटा अगर कंपेयर करें तो ये ओमेगा की वैल्यू है, तो ओमेगा या ब्रेक देखो ओमेगा ये क्या है, ओमेगा है, और बाकी सारी वैल्यू ये जो है ये पूरा हम एंगल इसी में रख देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ओमेगा की रखेंगे टी आएगा तो ओमेगा की वैल्यू ये पूरी होगी, क्या होगी पाई इंटू टेन की पावर फाइव टी माइनस के का मान बेटा एक बटे सी है तो वही एक्स अपॉन सी आ जाएगा। तो बेटा ये केवल ये आपको चेंज करना है, इस समीकरण केवल ये वैल्यू आपको बदलनी है, बाकी सेम रहेगा, जो यहाँ है वही यहाँ भी रहेगा, तो इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये आपका समीकरण आ गया है, एंगल सब में तीनों में सेम रहेगा। आप ये लिखो, आप कंपेयर करोगे तो वही बात आएगी। ठीक है बच्चों, चलिए नोट कर लो। बच्चों इस सवाल में ये पंद्रह है, इसको सही कर लेना, पंद्रह दिया देखिए, तो यहाँ भी पंद्रह आएगा। आठवां नंबर सवाल क्या कह रहा बच्चों, आइए देखते हैं। ई वाई का मान आपको दिया है तीस साइन टू गुणे दस की पावर ग्यारह टी प्लस तीन सौ पाई एक्स बटे वोल्ट पर मीटर, ये है बेटा। अब इसमें क्या करेंगे हम, निकालना क्या है, पहले नंबर में कह रहा है तरंग दैर्घ्य ज्ञात करो और दूसरे नंबर में कह रहा है समीकरण ज्ञात करो चुंबकीय क्षेत्र का। तो बच्चों आइए पहले हम कंपेयर करते हैं। ई वाई बराबर एक फार्मूला होता है E naught sine omega t plus k x, ये होता है समीकरण। बच्चों अब यहाँ पर एक काम करिए, यहाँ पर जब कंपेयर करेंगे तो ई नॉट की वैल्यू क्या आएगी, देखिए ई नॉट इसकी जगह पर है तो तीस वोल्ट मीटर हो जाएगा, ये ई नॉट की वैल्यू मिल जाएगी। और ओमेगा की जगह ये है बेटा, तो ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी दो गुणे दस की पावर ग्यारह रेडियन पर सेकेंड। इसके बाद हमारी तीसरी वैल्यू जो है किसकी, के की, कितनी हो जाएगी तीन सौ पाई मी-, प्रति मीटर।
ये के की वैल्यू हो गई। तो बच्चों हमें पहले नंबर में क्या निकालना है, लेमडा बराबर फार्मूला क्या होता है, फार्मूला आपका जो होता है टी बराबर या के बराबर वो टू पाई बटे लेमडा होता है। तो यहाँ से लेमडा का मान निकालेंगे तो टू पाई बाई के आएगा। तो बच्चों यहाँ पर वैल्यू को पुट कर दे रहे हैं, तो लेमडा बराबर टू पाई के, के का मान कितना है तीन सौ पाई, पाई से पाई कैंसल, तो लेमडा बराबर क्या आ जाएगा दो बटे तीन सौ। बच्चों जब इसका आप भाग देंगे, दो में तीन सौ का जब आप भाग देंगे तो आपका आंसर कितना आएगा, जीरो जीरो सिक्स सेवन मीटर। ठीक है, इसके बाद ये आपका पहला नंबर आ गया। चलिए बच्चों दूसरा नंबर सवाल लगाते हैं। दूसरा नंबर सवाल क्या है, हम आपको फार्मूला बता दें। वी नॉट बराबर होगा ई नॉट बटे सी, यही होता है। आप निकालोगे, ये एक फार्मूला होता है, यहाँ पर वैल्यू को पुट करिए। बच्चों वी नॉट, वी नॉट की वैल्यू कितनी है, ई नॉट की वैल्यू है तीस और सी की वैल्यू होती है तीन गुणे दस की पावर आठ। ये याद कर लो, प्रकाश की चाल होती है बच्चों। यहाँ से अगर आप इसको हल करोगे तो लगभग तीन धाम तीस तो दस आएगा, ये ऊपर जाके माइनस हो जाएगा बेटा, एक जीरो इसको देंगे तो वी नॉट की वैल्यू हो जाएगी दस की पावर माइनस सेवन टेस्ला। तो बच्चों आइए हम आपको समीकरण बताते हैं। समीकरण क्या होता है, इक्वेशन वी जेड बराबर तो वी नॉट और बाकी जो है जो चल रहा है इसे आप लिख सकते हैं साइन। तो बच्चों समीकरण क्या आपका देखिए, V naught sine omega T plus K X, यहाँ पर वैल्यू को आप पुट कर दीजिए सारी, आपका समीकरण आ जाएगा। वी नॉट की वैल्यू कितनी है, दस की power minus seven, sine omega, omega की वैल्यू क्या है बेटा, ये है दो गुणे दस की पावर ग्यारह टी प्लस के, के की वैल्यू क्या है बेटा, तीन सौ पाई, तीन सौ पाई ये है एक्स। ये बेटा समीकरण आ चुका है मेरा टेस्ला में, ये नोट कर लो।
दोस्तों यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड कमेंट करिए। और भी अगर आप किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें, तो हम उस पर बहुत ही जल्द से जल्द वीडियो को बनाएंगे। चलिए धन्यवाद।